कॉलिगेटिव प्रोपेटी में हमने जो कवर किया था मैंनली कि रिलेटिव लोरिंग इन वेपर प्रेसर उसके बद एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट और यह सवाल उसी पर था डिप्रेशन इंग फ्रेजिंग पॉइंट पे ठीक है तो इसका अंसर इता था इसका अंसर यूरा आंसर ऑफ दिस फुर्ष्ट मेरा तो 49.5 के आसपास आ रहा होगा तो आज बिसिकली हमें जो करना है वो नेक्स्ट कॉलिगेटिव प्रोपेटी करना है कॉलिगेटिव प्रोपेटी वो प्रोपेटी होता है एक डाइल्यूट सॉलीशन का जो नंबर ऑफ सॉल्यूट पे डिपेंड करता है नेचर ऑफ सॉल्यूट पे डिपेंड नहीं करता है ठीक है तो इसमें जो फोर्थ कॉलिगेटिव प्रोपेटी आता है वो होता आपका कर दो ओस्मोटिक क्रेसर प्रेसर को हम पांट सेउसिक सा टॉन सीघंगे जो की आल्रेडी कि ELСпो पड़े होंगे आपको ऑस्मोसिश अब देखिए यह उस्मोसिश क्या हता इसको पहले हम लोग समझ लेते की चनी क्टीनर यह कंटेनर है जिसमें को एक को डिवाइड किया गया है जो है में ममें जिसको जो ते चले के अगपर पाइब गया है वहलूा की न इसको के सेमी पर्मीअबल मेंपरेंट न होता ओठानी ह्तीय जो इस मौल फोर्स होते हैं बहुत power definite है ठीक है सेंटी पर्मिएबल मेंब्रेंट और यह सेंटी पर्मिएबल मेंब्रेंट होता है अनली अब अब यहां होटा क्या है कि जो साइज और सौलिवेंट पार्टिकल का जो होता है काफी छोटा होता है as compared to solute size, solute का size बढ़ा होता है, just suppose इधर concentration C1 है और concentration C2, एक चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखना है, क्योंकि यह term, अगर मैं बोलू कि concentration of solution, that means concentration of solute की बात हो रही है, अगर जेनरल बोला जाए, concentration of solution, इसका मतलब क्या होता है, concentration of solute की बात हो रही है, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर समझने वाली यह बात है, कि यह semi permeable membrane है, और इधर से बस solvent pass हो सकता है, और यहाँ पर let कर लेता हूँ है, C1 greater than C2, that means concentration of, concentration of solution of first, left hand side container, left part is greater than concentration of solution, और concentration of solute, greater than right one, ठीक है, तो इससे यह तो जाहिव सी बात है, कि अगर concentration of solute इधर जादा है, तो solute इधर कम होगा, और इधर solvent जादा होगा, कहने का मतलब यह है, कि जिधर solute जादा होगा, उधर solvent कम होगा, और जिधर solute कम होगा, उधर solvent जादा होगा या नहीं, yes or no? तो पास तो आपका बस, पास तो आपका बस solvent ही करेगा, तो solvent जादा होगा, higher to lower travel करेगा की नहीं, तो इसको define करने का दो तरीता है, ठीक है, एक को solvent के term में define करें, और एक solute के term में define, तो यहां पर देखी पहला जो definition है basically, इसको ध्यान से देखेगा, उसके बार लिखेगा, यहां काफी conclusion होता है, the movement of solvent, पहले solvent के term में यह कर देता हूं, the movement of solvent molecules from lower concentration of solution to higher concentration, to higher concentration of solution through semi-permeable membrane, through semi-permeable membrane, तो देखिए, जाइब सी बात है, यहां पर क्या बुला है, कि solvent molecule का movement होगा, वो कहां होगा, lower concentration of solution, जहां पर solution का concentration lower हो, मतलब यह कि जिधर concentration of solute जो है, उधर जिधर कम होगा, concentration of solution का मतलब क्या होगा, concentration of solute जिधर कम होगा, जिधर concentration of solute कम होगा, उधर solvent ज्यादा होगा, इसलिए, lower concentration of solution to higher concentration of solution जाएगा, higher concentration of solution का मतलब क्या होगा, वहां solute ज्यादा है, तो solvent जो है, वो कम होगा, ठीके, और दूसरा definition देखिएगा, इससे और क्लियर हो जाएगा आप लोग को कि दूसरा डेफिनेशन जो है बैसिकली दूसरा डेफिनेशन इस तरीके से डेफाइन कर सकते हम लोग दे मुव्मेंट ओफ शॉल्वेंट मॉलिक्यूल फ्रम देर हाइयर कॉंसेंट्रेशन कुपक्या मुव्मेंट होगा वह सॉल्वेंट का ही ओगा और चीधनेशन ज्यादा होगा क्यां होगा हाइयर कॉंसेंट्रेशन कि इसा आफिए और इसमें कोई वी डाउट हो अभी समझ लेजएगा क्योंकि टाफिए he और यह बात पता है हमें कि solvent ही मूफ कर पाएगा क्योंकि उसमें जो फॉल पॉर्स होता है उसके त्रूंट ही पास कर पाएगा ठीक है तो सोल्वेंट का जिदर ज्यादा हाइयर कॉंसेंटरेशन होगा तो लोइर कॉंसेंटरेशन ऑफ सॉल्वेंट जाएगा तो दोनों को में हम लुग डिफाइन कर सकते हैं चलिए जरह इसे लिखिए कि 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 का क क क अधिक लिए विए यह झाया विए जब रिक्लिया अधिक अब कर दोग्या इक सिंद, चोड़ा से रखने ओक अजय हमें बहुत सारा कॉस्टिंस कर ले है निच्स क्लस में छिछ आपकर कंप्लीट हो जाएगा जैन नेच्स तरम एलेक्टर चमिस्ट्री साट इनके पर अल्टानेक जो भी आप लोग का पेपर होगा जो से साथ से उन से यूनिट टेस्ट में क्या रहा है अब तो पत्ता नहीं सर अभी और कानिक की चल रहा है कि चाह और गानिक और आपके आर्पिट इस एलेक्ट रोगेश्टिक मिराज आप किस स्कूल में है मैं मैं अधर इंटरनाशनल स्कूल में कि देलिए और फिर में आर्मी स्कूल में से अच्छेंडी कर देखते हैं अब वह स्मॉटिक प्रेसर की बाद पर देखे ओस्मॉटिक प्रेसर को समझने स्पहले एक चीज़ पता हो जाना चाहिए कि सॉल्वेंट जीधर ज्यादा होगा उधर से लोवर कॉंसेंट्रेशन और सॉल्वेंट साइट फ्लो होगा यहां पे जो है आपका एक रिप्रेजेंटेशन एक डाइग्राम मनाता हूं मैं वह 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 यह तो झाल झाल तो यहां देखिये यहां पे आपका लगा हुआ है पिस्टन और यह दो पार्ट में यहां से डिवाइड़ेड है जो कि यह जो है आपका प्योर सॉल्वेंट है और यहां पे लग रहा सवाल यह है कि किदर से किदर मुवमेंट होना चाहिए इतना तुत्य है कि सेमी पर्मीएबल मेंब्रेन है तो इसके फूर्बंट पास होगा और सॉल्बंट किदर से किदर जाएगा जहां हाइयर कॉंसेंट्रेशन होगा सॉल्बेंट से को इधर से ल्हार कॉनसेंट्रेशन और सॉल्व मूफ करेगा वाल यह है राइट टू इस की एधर लेख्ट फुह अ będzie शल्वमेंट होगा दो जॉद टॉल्वें तो तो यहां सोल्वेंट हुआँ यहां कि सॉल्वेंट है सॉल्वेंट का ज्यादा होगा सब्सक्राइब मेराज तो अब देखिए यहां से इधर मुव्मेंट शुरू होगा अब इस मुव्मेंट को रोकने के लिए जितना प्रेसर यहां लगाएंगे आप एक्स्ट्राइस ओपेगे टू इस्टाप दे मुव्मेंट और स्टाप दोशित इस प्रोसिक जानने के लिए यह मुव्मेंट को रोकने के लिए इतन Sacramento Life जाये इस्य Grabin से अपने पर मोडिक प्रेंस अपने ेस लग को रोग दे अगर उससे ज्यादा अपने प्रेसर अप्लाइ कर दिया तो क्या यह मुवमेंट अपोजिट डैरेक्शन में जाने लगेगा अगर प्रेसर ज्यादा लगा दिया तो यह थोड़ी देखेगा कि उधर हाईयर है इधर लोवर है वो तो जाने लगेगा यह सब्सक्राइए अपोजिट डैरेक्शन जाने लगेगा मेरी आवाज लेक्ट कर रही है यह सब्सक्राइए अच्छा चलिए जरह यह बताईए कि अगर इससे इस पे बहुत ज्यादा प्रेसर लगा दिया आपने तो क्या यह मुव्मेंट लेफ्ट राइट जाने लगेगा या ने यह सब्सक्राइए तो इस जब यह मुव्मेंट अपोजिट हो जाता है उसे कहते हैं रिवर्स ऑस्मॉसिस जो की वा वाज लैकरे तो बताईएगा में प्रेसर over solution side विच निस्तोर सOSमौ। इस बास debit स्थ में Onda कि वस्मूण अप्रेसर दास प्रेसर and denoted by π अब यहां पर हम ही क्या दरना एक्सपेरिमेंटली यह देखा गया जैसे कि अब तक हमने करते आये हैं और कॉलिगेटिब प्रोपेटी एक्सपेरिमेंटली यह देखा गया कि ओस्मॉटिक ट्रेसर जो होता है उस्मॉटिक ट्रेसर डाइरेक्ली प्रोपेश्णल सी होगया और इस प्रोपेश्णलीटी हो गया तो इन दोनों को मिलाया हमें तो डिरेक्ली प्रोपोर्शनल टू एम्टी हो गया और इस प्रोपोर्शनलिटी साइन को हटाएंगी तो अपने पास आता है गैस कॉंस्टेंट आज जिसका वैल्यू क्या पर जिरो पॉन जिरो एट टूवन तो पाई इस इक्वल टू सी आर ट प्रेशर डिपेंडेंट कैसे अगर हाइ करते हैं तो डिरेक्ली प्रोपोश्ट्र आपने प्रेशर डिरेक्ली प्रोपोश्ट्र टैंप्रेशर गया उस एक्सलों में पढ़ा था तो प्रेशर बढ़ेगा तो टैंप्रेशर बढ़ेगा ठीक है तो पाई भी तो एक प्रेशर ही है ना उस्मॉटिक प्रेशर तो इस तरीके से आप रिलेट कर सकते हैं तो यहां पर आजाएगा आपके पास आर का जो वैल्यू होता है ठीक है अलग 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 यूनिट में अलग अलग वैल्यू होता है 0.0821 भी होता है तो आर का वैल्यू यह लिख सकते है 0.0821 लीटर बार पर कैल्विन पर मॉल या फिर आर इस इक्वल टू 8.314 जूल पर कैल्विन पर मॉल भी होता है और इसमें ज्यादा डिफ्रेंस नहीं होता एटीम में भी ले सकते हैं इसको एटीम में कंवर्ट करें लिटर एटी तो इस पर भी अच्छेगा से कॉश्चन अनते हैं फिलाल आस्टानेस पूरे चापकर को जबता भी कॉश्चन से वो सारा कवर करना है उसके बाद हम लोग अब नॉर्मल मोलर मास यह सारी चीज़े करेंगे वांट और फाक्ट लास्ट टॉपिक बचेगा उससे पहले सारे कॉश्चन से में करें तर दन एवरीवन मेराज यह सब्सक्राइब उससे पहले नहीं आप यह रिवर्स ऑस्मोसिक्स का वी डेफिनेशन लिखवा देता हूं यह लिख लिजेगा इफ प्रेसर इस मोर्दैं पॉस्मोटिक प्रेसर प्रेसर तो बस उस्मोसिस को रोकता ही है इफ प्रेसर इस मोर्दैं प्रेसर थैंग solvent flows from solution side to pure solvent this is called reverse osmosis this is called reverse osmosis इसको reverse osmosis के अभी यहां पे सवाल एक सुगर का कैमिकल फॉर्मूला पता है ना तो यह होता है आपका c12 कि अच्ट्वेंटीटीटू ओएल यह सुगर का कैमिकल फॉर्मूला होता है योले सवाल एक मिकरें है अभलू पिएलर सवाले tillेonna करेंगे आपका पीध्यों सोगर मिकुर्या है एफ झाल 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 यह स्थी फॉर्टीटू इस्थी फॉर्टीटू इस्थी फॉर्टीटू से काल्कुलेट किया होगा आपने तो यह मिला होगा थ्री फॉर्टीटू ग्राम पर झाल यह मिली ऐसे सवाल हो जाएगा आपसे की फॉर्मूला आपने पास पाई इस इकवल टू एम आइए इस आपकर में कॉंसिंट्रेस्ट इम्टान काफी इंपोर्टेंट है मेराज एन्य आंसर एन्य वन मोलारेटी चलिये मैं बताता हूं अपने को कैलकुलेट ओस्मॉटिक प्रेशर रिन इकाता हूं अब यहां पर मॉलारेटी की बात होती है तो मॉलारेटी यहां पर देखें वेट बाई वॉल्यूम दे रखा है जिसका मतलब क्या होता है 5 ग्राम ऑफ सॉल्यूट दाट मेंज सूबर इन 100 ml ऑफ सॉल्यूशन 100 ml ऑफ सॉल्यूशन अब मॉलारेटी इस इकोल टू क्या होता है नंबर अफ मोल्स अफ सॉल्यूट अपन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन्टू थाउजन अपॉन हं अब बस इसे थोड़ा सा कैंसिल कर लीजिए तू जिरो विल भी कैंसल बाई तू जिरो अन देन इट विल बिस फिफ्टी अपॉन थी फॉर्टी यह मॉलारेटी आगे अब बस वैल्यू रख देंगे तो वैल्यू रखने चलिए जड़ा यहां पे अगर वैल्यू रखते हैं पाई इस एकुल टू एम का वैल्यू कितना आया फिफ्टी अपॉन थी फॉर्टी तू और यह कितना जाएगा जिरो पॉंट जिरो एक टूवन एंड टैम्परेचर ठीक है क्योंकि 8.314 जूल में देता है तो जेंडरली हम की रोपॉंट जिरो एक टूवन लेंगे ठीक है महराज अलविया हिए्ट है है सब्सक्राइब देन एवरीवन मेराज अल्विया चली नेक्स्ट पॉस्टिन करते हम गो a 5% weight by volume sugar solution is isotonic with 0.87% weight by volume urea if molar mass if molar mass of sugar is 342 calculate molar mass of urea तो यहाँ पे मैं आपको hints देदू हुए यह isotonic का मतलब यह हो गया कि सेम उस्मॉटिक ट्रेसर है सेम इक्वल यह फिर सेम उस्मॉटिक ट्रेसर है बोथ हैं और इक्वल उस्मॉटिक ट्रेसर हैं कि हो जाएगा यह हैं से बाकि सब्सक्राइब कर लिए अगर नहीं होता है तो फिर बताएगा प्रेसर हैं कि अगस्मॉटिक ट्रेसर हैं झाल झाल मिहराज जी ये क्या हो जाएगा आप से सवाल झाल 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 यहां स्लाम लेकुँ झाल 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 क्लास के बाद आज़ जाओंगा तुर पैसे लेके जाऊंगा था पांच वजे ठीच ठीच कोई वेरी गुड़ अ आपिट नहीं आज तो निक शोलुशन इस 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 तॉनिक शालुशन बाइन नाज बेसिकली करें कि by इसमॉटिक प्रेसर्फ Ond Zूगर सब्सकीर इस इ dope तू प्रेसर ओ ईूरिया कि अब यहां देखनेंगे यहां आजाए मजा ए एं आर्टी मॉरारिटि एक बार ग Capture कम अम एक इंगे और मॉरारिट एक बार चनायोरिया कले लेंगे आर तो तोela r तो यहां पे क्या हो जाएगा टैंप्रीचर और और अब मॉल्टे ila यानि सूगर उपन वॉल्यम अपन लिटर अब इसे जब आप expand करेंगे तो आपको पता है कि 5 gram in 100 ml आएगा in the same way इसको जब expand करेंगे आपन लोग तो यहां पर आएगा 0.87 gram in 100 ml तो इससे पता चला कि volume भी same है तो volume same है तो हम क्या करेंगे volume को भी cancel कर देते हैं अब number of moles of sugar यानि given mass upon molar mass और यहां आजाएगा आपका number of moles of urea यान सब्सक्राइब निकालना है तो यह कर देंगे 0.87 divided by molar mass m ले लेंगे तो m is equal to क्या हो जाएगा आपका simple 0.87 into 342 upon में आ जाएगा 5 तो इसे जब solve करेंगे तो यह आपका 59.5 something इतना ही आया नार्पित आपका तो molar mass of urea approximately 60 gram होता है तो उसी के आसपास ऐसे ही जाएगा मेराज समझ में आया कि यह सब्सक्राइब मेरी गुड़ इससे लिख लिए अगर हो जाए तो बताएगा चाट बॉक्स में रिप्लाई कर सकते हैं आपको आपको आप बिल्कुल इस नहीं बोलते हैं चाट में रिप्लाई करें ताकि समझ में आया कि समझ में आ रहा है तो यहां अपना प्रोपेटीज कंप्लीट होता है अब हमें जो करना है हमें बस चुगी फिजिकल के में प्राफी जाला प्रैक्टिस करने की ज़रुरत होती है तो अभी हम लोग बस प्रैक्टिस करेंगे अगर यह हो गया हो तो बताईए मैं आगे बढ़ा हुआ है जैट में रिप्लाई कर दिजा आप अगर आप लोग की माईट में कुछ प्रोब्लम आ रही है जैरी गूड थैंक यू थैंक यू थैंक इस बात को ध्यान दीज़ेगा ठीक है तो रॉल्ड फ्लो पे एक सवाल देने जा रहा हूं है ठीक है और रॉल्ड फ्लो बहुत ही असान है कि दान दीक है यूगत है सब फ्लो रहा है रहा है और विल्डू नहीं है और रहा है यू़र दान के रिल दो हैंविग नहीं है कि रहा है तो प्रोब्लाब से हैंक एानगी। झाल झाल भपर प्रेसर of solution प्रेस्टपर प्रोड़ो practical प्रेस्ट doctrine भटेल लोड़, ठाड़, प्रेस्प्रश ऑग्रेस्ट्र ब Понागिक कर द्सक्तल के 00.618 विक ःता लॡ़ीजिय WA century पतंतो local को राकल मैंतों तक फ्त्रीक श्त में कि अमें है यह है आपका molecular mass of CHCl3 already given है 119.5 U and molecular mass of CH2Cl2 is equal to 85 U option को दे जेता हूँ अर पित मैं भी बताता हूँ आपको पिछला question क्या कर रहा है 173.9 mmhg B615 mmhg 0.9 mmhg 25.5 mmhg कि यह सवाल रहे सवाल लिख लिए पुरान वाला question में आपके आपको दिखा दूंदा भी पहले यह कर लीजिए कि अप्सें आप से थोड़ा से करेक्ट है इसको में लिख देता हूँ 90.92 यह कोश्चिन हो जाए तो बताईएगा मेराज अर्पित और अल्विया सकतsystem यह को यह को यह को आपने पुरा शॉल्ट किया मेराज? येस तर ओके अन्सर आ गया? अगे बहुत ही ओके अल्विया? ये आपके नीट का सवाल था जो ये काफी असान है क्या है आपके अन्सर? और पीट और आंसे नहीं आवाज नहीं आ रही आप पीछाए देजिए आंसे यह उससे पहले वाला सवाल था आपके टेकर स्क्रेंशॉट कि अवाज़ आपके टेकर स्क्रेंश आपके टेकर स्क्रेंश। कि यह कुश्चन काफी असान है हमें टोटल प्रेसर पूछा है तो टोटल प्रेसर का तो फॉर्मूला अपने को पता है ना कि खिट मैं प्रेसर और एकतक्रों प्रेसर सब्सक्राइब को प्लाइन को क्या सब्सक्राइब बात है फिर मॉल फ्राक्शन निकाल लेंगे एक बार इसका और एक बार इसका और इसली कोश्चिन हो जाएगा ठीक है अब नेक्स्ट कोश्चिन करते हैं वह कोश्चिन जो है लिखिये जाएगा दे वेपर प्रेशर आफ टू लिक्विट्स ग कि फीकविट्स प्राएगे सबक्राइगे लूझर अगाक्विट्स टो लेडार वेओल लेड़्सt लेड़्स लेड़्स कार्चिन लेड़ magicð और, लेड़read the pressure pressure of solution obtained by mixing 3 moles of P and 2 moles of Q वोड़ी अप्सिंद देतान आप लोको 72 तॉर अप्सिंद या जायेगा 140 तॉर अप्सिंद या जायेगा 68 तॉर अप्सिंद या जायेगा 20 तॉर अप्सिंद यायेगा सवाल दो दियां आप लोगों को इसके बाद हम लोग कॉलिगेटी प्रॉपरिटी सवाल करेंगे यह यह सेम सवाल है और यह भी नीट काई है यह जाए़ नीट करेंगे लोगों करेंगे लोगों करेंगेटी सेटीं झाल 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 यह वेरी गुड बोथ ऑफ यह तो बैसिकली रॉल्स लॉप पे आप लोगर कर लिए कि सवाल कर सकते हैं ना आंसर इस ए ठीक है यहां भी वही अपलाई करना है पी टोटल इस इकूल टू ट्रेशर ऑफ पी प्लस प्रेशर ऑफ फिर वापस से लगा देंगे पी नौट पी जेटा पी प्लस पी नौट क्यों जेटा क्यों जेटा क्यों और इसली हो जाएगा नेक्स सवाल देखिए जो नेक्स सवाल है अपना वो है इन पॉइंट पर दो है प्रेशनीन फ्रेशन पॉइंट पे टिस्वाल अर्पित मैं सवाल दे रहा हूं आपको अच्छा अभी तो नहीं कट रही है नो कि जड़र मैं वीडियो आफ कर लेता हूं अब अवा जा रही है मेरी अच्छे से अच्छे से मैं वीडियो आज थोड़ा वखी रखता हूँ आफ बेंजेन is 5.12 this is 5.12 Kelvin kg per mole the freezing point for the solution for the solution of molality is 0.078 M containing a non electrolyte solute in Benji is option B 0.80 Kelvin option B 0.40 Kelvin option C is 0.60 Kelvin option B is 0.20 Kelvin this is your question please do on ition B do do अर्फित ये सवाल हो जाएगा ये सब्सक्राइब अर्फित ये सब्सक्राइब अर्फित ये सब्सक्राइब अर्फित ये सब्सक्राइब बहुत ही असान सवाल है और ये भी आपका नीट पर ही सवाल है अर्फित आउट यहां पर क्या जाएगा अर्फित ये सब्सक्राइब अर्फित ये सब्सक्राइब ये सब्सक्राइब तो वो किसके करीब है 5.1.2 0.078 that is wait a minute 0.399 0.4 कर सकते 0.40 तो आंसर होगा वी महराज चेक इट आउट कर मल्टिफिकेशन नहीं जलुटी कि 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 स्लाइड शेंज करूं कि कि अब तोड़ा दिफरेंट टाइप्स का एक और सवाल लेता है सवाल यह है ध्यान से करिएगा इससे स्वालमटर इस अंठ इस इस principles सट्रushy सैर ढम्होर राक्षिं कि स्वालम मौल ऋष्गर राक्षिंद स्ट्स जिए जिए 0.00 वर्टर वेपर जो मौल राक्षिंद वो 0.02 if the total pressure, if the total pressure of the saturated air is 1.2 atm, the partial pressure of dry air is, the partial pressure of dry air is, partial pressure of dry air is, partial pressure of dry air. . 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 3.9 तो यहां पे निकालना है थो बिसलिए ऋपने को यह निकालना ऑप ले सब्सक्रेटाइब चूछ ELO 24 ja बॉक कितना कि जो है आपका टोटल ऋफे ninth यह दे रखा ऑपन है ओटल फ्रेसर एह ओसंट ने है यह 123 टू है इंटू मॉल फ्रैक्शन ऑफ एयर की जब बात करेंगे तो मॉल फ्रैक्शन ऑफ एयर कितना है 0.9 ने इसको सॉल्व करके बताईए जरा कितना रहा है मैल्टिप्लाई करके बताईए 1.176 ने इसको सॉल्व करेंगे तो मॉल फ्रैक्शन ऑफ एयर कितना है इस दे रेसर और पार्शेल प्रेसर ओफ एयर समझ आई बात यह सर यह थोड़ा सा डिफेंट सावाल था लेकिन काफी इंपोर्टेंट है ठीक है चल्ली नेक्स्ट नेक्स्ट अगर देखे हम लो तो यहां पर देखियेगा इस मॉलालिटी झाली हुट मॉलाल्ध हल्लेटी अगर भी ऩुट सूलीट मॉलाधी अगर बाल्ट Χष्ट सोल्ट कॉंस्टेंट के विल भी यह बताने है ऑप्सन ने है हाफ ऑप्सन भी है ट्रिपल्ड ऑप्सन सी है अंचेंज्ट ऑप्सन डी है अंचेंट एम देख रगी कि अग्यूण आपकोर्ण बबाट रोम जनुति अग्यूद में रखब हैं डंचेंट कोईवार मेंगे श्यूद आपकोर्ण दीच तरूद रगी कि अबाट . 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 see KF I have written that this depends upon solvent this depends upon solvent if molality of dilute solution is doubled molality is doubled the value of molal depression constant it will be unchanged because it depends upon the nature of solvent okay yes sir so please write it it depends on nature of solvent and is independent of concentration of solution so please write it this is a very important question and this was a good question 2017 it was a very easy question let's see who can do it which of the following which of the following is independent the suffering is dependent on temperature option A molality option C is weight percentage weight by weight percentage option D is molality this is a very good question and very easy question let me know the answer after I and I and and I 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 कि फॉस्ट पॉल दिस पोस्ट इस पर जाए तर्फ जाए पॉन से आंसर पर मुलारीटी कि क्यों कि मुलारीटी इस एकुल टू क्या आगा देखे टैंपरेचर की बात कर रहा है और वॉल्यूम डिरेक्ली प्रोपोर्शनल टू टैंपरेचर होता है तो यह एक ऐसा इसा वॉ आ रहा है इसलिए इसके डिपेंडेंट होता है मौल फ्रैक्शन में तो नंबर आफ मोल साथा वेट बाइवेट परसेंट में वेट आता है इस वाज़े से आंसर क्या होगा यह होगा वेरी गोड़ अफाइप पॉसेंट सॉल्यूशन कि ऑफ केन सूगर कि अपर दे देता हूं ना लाट इस 342 इस आइसो टोनी अब पित आपके पास बायो है ना प्रक्राइब आपके पास बाइव है या मैंस ना मेरे पास बाइलोजी हो पॉक्के अब 1% सॉल्यूशन अफर सॉबस्टंस X चल्कुलेट मोलेकुलर वेट उपक्स चल्कुलेट मोलेकुलर वेट उपक्स प्रक्राइब जाएं तो प्रक्राइब मोलेकुलर प्रक्राइब ये ये जाए ये तो झाल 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 इसे करके कोस्मोटिक प्रेशर ऑफ सुगर इस एकॉल टू एक्स और फिर एम एस आर्टी और यहां भी आ जाएगा एम एक्स आर्टी और यह दोनों कैंसल हो जाएगा वॉल्यूम भी सेम आ जाएगा तो बहुत ही सिंपल है जाएगा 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 अब देखें यहां पर यह सारे सवाल तो हो गए इसलिए मैंने यहां पर रोके कुर्शन करा रहा है जो की पूरा रिपीट होगा उन सब इसलिए मैंने यहां पर रोके कुर्शन करा रहा है जो लिए नेक्स प्लास में चापकर कंप्लीट हो जाएगा तो फिर मुझा आज हो मुझा देना पूरा एंसियर दवे वे प्राइव थपिस्ट्ट्बूैकर यह लूरा एंसियर आफ व कर दो कि आदैनल बंटार एंस देजस्द्ट मासटन को प्राइव स्ट्थमा और अंसरट मुट्ट 2 ऑृट of a non-volatile solute and 0.8 molar solvent is 60 mmHg in the vapour pressure of pure solvent at the same temperature hadi तो सवाल बहुती असान है कि द्यान देजिए ठोड़ा सा पॉसिस करिए नहीं होगा तुम मैं हो है कि वेशिप कर दाधा कि आख कि झाल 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 हो जाएगा यज से यज्वारे बढ़त्रैंग साफ झाल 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 तो आंसर सिंपल है यहां पे नॉन मोलेटाइल सॉल्वेंट जो है उसका यह मॉल है जिसका 60 mm जी है ठीके प्यूर बताना है तो हम सीरे-सीरे आरल वेटी लागा देंगे रिलेटिव लोरिंगे बेपर बेस्ट जीरेटाइल देटाइल यह इप्यूर यह आपउन पी नॉट यह जाएगा मोल फ्रैक्शन तो इसी तरीके से स्वार्व किना आर्पित तो जिरो बाइटू जिरो पांटू अपान वान आ जाएगा और इसको सॉल्व कर लेंगे इसलिए पी नॉट एक वैलिव निकल जाएगा जो कि काफी आसान है ना काफी इस चली वेरी गुड लास्ट और at 100 degrees the vapor pressure of a solution of 6.5 gram of a solute in 100 gram water is 732 mm if Kb equals to 0.52 the boiling point of this solution will be option A 101 degree centigrade option B 100 degree centigrade option C 102 degree centigrade option D 103 degree centigrade 0.52 0.52 Kelvin kg per mole he understood it Kelvin kg per mole Kb ka value 0.容易 Chloe 0.20 0.21 no 0.8 0.10 1 0.20 0.20 0.20 0.20 झाल झाल जाएगा अर्पिती सर कर लो जाएगा अर्पिती झाल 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 वेरी गूद आपिट आपिट आपिए इस पे जिप्पे भी सवाल हुआ अपनी सारह कर ली अपने टम किया और तो आप सवाल को छोड़के अल्मॉस सारे सवाल करेंगा दो टॉपिक अपने पास एक मैंट फाक्टर और दूसरा जाता है जी और पापिक मिक्षिर जो की नेक्स्ट प्लास में इस पहले में चाहता हूं कि आपका जो पूरा इंस्यार्ट कावर करियेगा ठीक है नेक्स्ट क्लास तो अब ट्यूजडे में होगा है तो आपके पास अच्छा वाज़ा टाइम है तो सी वांट ट्यूजडे अपने डाउट्स लेकर आई होगा इस सब्सक्राइब